हाई एवरिवन, आज हम बनाएंगे आलू मटड की सूखी सबजी, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, तो गैस पर हमने कराही में 4-5 चमच तेल डाल दिया है, तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है, अब गैस यहाँ पर धीमी कर देंगे, अब इसमें डाल देंगे 1-2 त चटकने देंगे, तो अब यह चटक चुका है, अब इसमें डाल देंगे एक बराबारी कटा हुआ प्याज, इसे मिला लेंगे और प्याज को सौप्ट होने तक मीडियम आच पे भून लेंगे, तो अब प्याज सौप्ट हो चुका है, अब गैस यहाँ पर धीमी कर देंग अब इसमें डालेंगे एक चमच लाल मिर्च पाउडर, आधा चमच धनिया पाउडर, आधा चमच से थोरा कम हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसान नमक, आधा चमच भुना हुआ जीरा पाउडर, और थोरा सा काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, अब इसे अच्छी तरह स मिला लिया है साथी इसमें डाल देंगे एक कटूरी हरा मटर मिला देंगे और इसे धीमी आज पे तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे बीच बीच में चलाते हुए भूनेंगे तो अब चार मिनट हो चुके हैं अब इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू यहाँ पे हमने 6-7 उबले हुए आलू लिये हैं आलू को हमने छील कर छोटे छोटे टुकरों में तोर लिया है इसमें डाल देंगे अब गैस यहाँ पर मीडियम कर देंगे मिला देंगे और आलू को मसाले के साथ 2 मिनट के लिए भून लेंगे तो अब दो मिनट हो चुके हैं अब इसमें डाल देंगे डेट चमच अद्रक लसुन हरी मिर्च का दरदरा पेस्ट साथ ही इसमें डाल देंगे एक बरा बाड़ी कटा हुआ टमाटर मिला देंगे और इसे साथ से आट मिनट के लिए मीडियम आज पे भून लेंगे बीच बीच में चलाते हुए भूनेंगे तो अब साथ से आट मिनट हो चुके हैं इसमें हमने आधा चमच गरम मसाला भी डाला है आप इसमें धनिया पता भी डाल सकते हैं तो अब गैस बंद कर देंगे तो अब आलू मटर की सूखी सबजी बनकर तयार है तो आप भी इस रेशिपी को एक बाद जरू ट्राय करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेशिपी कैसी लगी अगर आपको ये रेशिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें